इस Current Affairs Funda में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम फरवरी महीने के सभी इंपॉर्टेंट डेज एंड उनके थीम कवर करने वाले हैं। डेज एंड थीम से रिलेटेड क्वेश्चंस लगभग हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे बैंकिंग एग्जाम हो, SSC हो या फिर रेलवेज। इसलिए अंत तक इस वीडियो को ध्यान से जरूर देखेगा। और इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा कि हमारी वन ईयर की मेंबरशिप आप अवेल कर सकते हैं, जिसके अंतर्गत आपको चैनल पर अपलोड होने वाली current affairs video PDF format में मिल जाएगी। इसके लिए आप टू फोर्टी नाइन रुपीज़ पे कर सकते हैं और ये मेंबरशिप आपकी एक साल के लिए वैलिड रहेगी। साथ ही जिन एस्पिरेंट्स ने हमारा ये वन ईयर सब्सक्रिप्शन लिया हुआ है उनके पास इस वीडियो की पीडीएफ भी पहुंच जाएगी। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले हमारे पास forty fifth Indian coast guard day, पैंतालीसवां इंडियन कोस्ट गार्ड डे कब मनाया गया? तो ये मनाया गया है एक फरवरी दो हज़ार इक्कीस को। और साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि इंडियन कोस्ट गार्ड इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई थी एक फरवरी उन्नीस सौ सतहत्तर को और इसके डायरेक्टर जनरल हैं कृष्ण स्वामी नटराजन, यानी के नटराजन आप इनको कह सकते हैं। और इंडियन कोस्ट गार्ड का मोटो है वयम रक्षा में है, यानी वी प्रोटेक्ट। आगे बढ़ते हैं, वर्ल्ड वेटलैंड्स डे। तो वर्ल्ड वेटलैंड्स डे मनाया जाता है सेकेंड ऑफ फरवरी को, यानी दो फरवरी दो हज़ार इक्कीस को ये मनाया गया और इसका थीम रहा वेटलैंड्स एंड वाटर। आगे बढ़ते हैं, world cancer day. World cancer day मनाया गया चार फरवरी दो हज़ार इक्कीस को, हर साल इसी तारीख को मनाया जाता है और इसका थीम रहा I am and I will. International day of human fraternity, तो ये मनाया जाता है चार फरवरी दो हज़ार इक्कीस को मनाया गया, हर साल चार फरवरी को मनाया जाता है और इसका थीम रहा a pathway to the future. International day of zero tolerance for female genital mutilation, तो ये मनाया गया है छह फरवरी को और इसका थीम रहा है no time for global inaction, unite, fund and act to end female genital mutilation. काफी इंपॉर्टेंट है इसका थीम, इसलिए आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, वर्ल्ड पल्सेस डे। तो वर्ल्ड पल्सेस डे हर साल दस फरवरी को मनाया जाता है और इस बार इसका थीम रहा love pulses for a healthy diet and planet. आगे बढ़ते हैं, नेशनल डीवॉर्मिंग डे। तो नेशनल डीवॉर्मिंग डे मनाया जाता है दस फरवरी को और इस साल भी दस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को ये मनाया गया। और आपको ये जानना चाहिए कि इसका मकसद ये रहता है मनाए जाने का कि जो भी इंटेस्टिनल वॉर्म्स होते हैं इनको इरेडिकेट किया जा सके। तो इंटेस्टिनल वॉर्म्स क्या होते हैं? ये पैरासाइट होते हैं जो कि आपकी जो ह्यूमन इंटेस्टाइन होती है उसमें रहते हैं। आगे बढ़ते हैं, international day of women and girls in science, तो ये दिन मनाया जाता है ग्यारह फरवरी को।
और इसका थीम रहा है इस साल 2021 में women scientist at the forefront of the fight against COVID 19। आगे बढ़ते हैं, इंटरनेशनल एपिलेप्सी डे, तो ये मनाया जाता है फरवरी महीने के जो दूसरा मंडे आता है, दूसरा सोमवार आता है, उस दिन ये मनाया जाता है। और इस बार ये रहा 8 फरवरी 2021 को। और साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए एपिलेप्सी यानी मिर्गी, तो ये एक न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है जिसमें पेशेंट के दिमाग में असामान्य तरंगे पैदा होने लगती हैं। जैसे कि कोई दो तार अगर गलत दिशा में जुड़ जाते हैं तो शॉर्ट सर्किट होता है, तो इसी तरह मरीज भी जो है अपने आप को महसूस करता है, इस तरह के झटके उसे महसूस होते हैं। और इसका इस बार थीम रहा है epilepsy is more than seizures. Safer internet day, तो सेफर इंटरनेट डे मनाया जाता है फरवरी महीने के दूसरे वीक के दूसरे दिन यानी ट्यूसडे को, और इस बार ये मनाया गया 9 फरवरी को। 2021 में ये 9 फरवरी को मनाया गया है और इसका थीम रहा together for a better internet. आगे बढ़ते हैं, वर्ल्ड यूनानी डे, तो वर्ल्ड यूनानी डे मनाया जाता है 11 फरवरी को और इस दिन ये इसलिए मनाया जाता है क्योंकि काफी famous Unani scholar and social reformer रहे हैं हकीम अजमल खां, तो उनकी बर्थ एनिवर्सरी इस दिन पड़ती है, उन्हीं के उपलक्ष्य में ये मनाया जाता है। समर्पण दिवस, तो समर्पण दिवस 11 फरवरी को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि जो पंडित दीनदयाल उपाध्याय हैं तो इनकी ये पुण्यतिथि इस दिन होती है 11 फरवरी को। 11 फरवरी 1968 में जो है इनकी जो है इनका देहांत हो गया था, ठीक है, तो इसलिए उस इस उपलक्ष्य में इनकी पुण्यतिथि मनाई जाती है समर्पण दिवस के रूप में। तो इनको जो है असैसिनेट किया गया था, ये भी आपको जानना चाहिए। नेशनल प्रोडक्टिविटी डे, तो नेशनल प्रोडक्टिविटी डे ये मनाया जाता है 12 फरवरी को और इस बार इसका थीम रहा है उद्योग मंथन फॉर प्रोडक्टिविटी। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि 12 से 18 फरवरी के बीच नेशनल प्रोडक्टिविटी वीक भी मनाया गया है। आगे बढ़ते हैं, वर्ल्ड रेडियो डे, तो वर्ल्ड रेडियो डे मनाया जाता है 13 फरवरी को और इस बार इसका थीम रहा है 2021 में new world new radio. National women's day, तो नेशनल वीमेंस डे मनाया जाता है 13 फरवरी को। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि सरोजिनी नायडू, जिन्हें नाइटिंगेल ऑफ इंडिया कहते हैं, यानी भारत कोकिला के नाम से जो प्रसिद्ध हैं, तो इनकी जो बर्थ एनिवर्सरी है इसके उपलक्ष्य में 13 फरवरी को नेशनल वीमेंस डे मनाया जाता है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि ये इंडिया की पहली वुमेन गवर्नर रही है और उन्नीस सौ सैंतालीस में ये यूनाइटेड प्रोविंसेस की पहली वुमेन गवर्नर बनी थी और जिसे कि अब उत्तर प्रदेश के नाम से जाना जाता है। और इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रेसिडेंट भी ये रही 1925 में।
Soil, soil health card day, तो ये मनाया जाता है 19 फरवरी को। World day of social justice, तो ये मनाया जाता है 20 फरवरी को और इसका इस बार थीम रहा 2021 में a call for social justice in the digital economy. CRPF veterans day, तो सीआरपीएफ वेटरन्स डे मनाया जाता है फरवरी के तीसरे शुक्रवार को, यानी थर्ड फ्राइडे ऑफ फरवरी, और इस बार ये मनाया गया है नाइनटीन्थ फरवरी 2021 को। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि सीआरपीएफ के डीजी हैं Kuldeep Singh. World pangolin day, तो वर्ल्ड पेंगोलिन डे मनाया जाता है फरवरी महीने के तीसरे शनिवार को और इस बार ये कब रहा? 20 फरवरी। आगे बढ़ते हैं, इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे, तो ये मनाया जाता है 21 फरवरी को और इस बार इसका थीम रहा है fostering multilingualism for inclusion in education and society. आगे बढ़ते हैं, वर्ल्ड थिंकिंग डे, तो ये मनाया जाता है 22 फरवरी को और इसका थीम रहा है इस साल पीस बिल्डिंग। नेक्स्ट है हमारे पास सेंट्रल एक्साइज डे, तो ये मनाया जाता है हर साल 24 फरवरी को। वर्ल्ड एनजीओ डे, तो वर्ल्ड एनजीओ डे मनाया जाता है 27 फरवरी को और इस बार इसका थीम रहा है aligning the NGOs work to sustainable development. Theme आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है हमारे पास नेशनल प्रोटीन डे, तो नेशनल प्रोटीन डे मनाया जाता है 27 फरवरी को और इस बार इसका थीम रहा है powering with plant protein. Next है हमारे पास वीर चिलाराई दिवस, तो ये मनाया जाता है 27 फरवरी को और जो वीर चिलाराई थे ये आसाम की कोच रॉयल डायनेस्टी के जनरल थे। नेक्स्ट है हमारे पास ninetieth death anniversary of Chandrashekhar Azad, तो ये मनाई जाती है 27 फरवरी को। गुरु रविदास जयंती, गुरु रविदास जयंती जो है ये माघ मास की पूर्णिमा तिथि को मनाई जाती है और इस बार ये तिथि पड़ी है 27 फरवरी को। नेक्स्ट है हमारे पास नेशनल साइंस डे, तो नेशनल साइंस डे मनाया जाता है 28 फरवरी को। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 28 फरवरी 1928 को जो है सर सीवी रमन ने रमन इफेक्ट डिस्कवर किया था और इसके लिए इनको 1930 में नोबेल प्राइज भी मिला था। और इस बार नेशनल साइंस डे का थीम रहा है future of STI impact on education skills and work. Next है हमारे पास रेयर डिजीज डे, तो रेयर डिजीज डे मनाया जाता है फरवरी महीने का जो अंतिम दिन होता है उस दिन मनाया जाता है और इस बार ये मनाया गया है 28 फरवरी को।
तो I hope ये सभी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे, इनको आप नोट कर लीजिएगा। और साथ में आप सभी current affairs funda को Telegram पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड Telegram पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.